A very good Modi care morning दोस्तों। आज इस वीडियो में हम जानेंगे मोदी केयर में MRP, DP, BV and PV के बारे में और साथ ही एकुमुलेटिव परफॉर्मेंस बोनस की पूरी जानकारी को मैंने इस वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है। तो आइए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इन चार बेसिक टर्म्स से। मोदी केयर में यदि आप ज्वाइन हुए हैं तो यूँ कहें कि ये चार basic term Modi care business के चार पिलर्स की तरह हैं, जिनको समझने से आप अपने बिजनेस को, अपने पे आउट को आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं, आसानी से समझ सकते हैं। शुरुआत करते हैं एमआरपी से। जैसा कि आप सभी को पता है, एमआरपी का मतलब होता है मैक्सिमम रिटेल प्राइस। मींस किसी भी प्रोडक्ट का maximum price, maximum retail price वो प्राइस होता है जिस प्राइस पे कंज्यूमर उसे परचेस करता है। इसके बाद यदि आप मोदी केयर में ज्वाइन हो गए हैं तो आपको कोई भी मोदी केयर का प्रोडक्ट एमआरपी पे ना मिलकर आपको मिलता है DP प्राइस पे, जिसका मतलब होता है डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस, या फिर दूसरे तरीके से हम समझें तो DP प्राइस का मतलब होता है डिस्काउंट प्राइस। इसका मतलब यदि आप कोई प्रोडक्ट मोदी केयर में ज्वाइन होने के बाद परचेस करते हैं तो आपको कुछ डिस्काउंट के साथ वो प्रोडक्ट मिलता है और वो प्राइस कहलाता है डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस, जिसकी मार्जिन होती है 15 टू 20 परसेंट। इतने डिस्काउंट के साथ आपको वो प्रोडक्ट मोदी केयर से मिलता है। यहाँ पे एमआरपी और DP के साथ मैं एक चीज और क्लियर करना चाहता हूँ। जब आप ज्वाइन हुए होंगे मोदी केयर में तो आपको बताया गया होगा कि मोदी केयर में आपको आठ डिफरेंट तरीके की इनकम मिलती है। यहाँ से स्टार्टिंग की जो दो इनकम है वो एमआरपी और DP को समझने से ही समझ में आ जाती है। जो पहली इनकम आपकी होती है वो होती है 15 टू 20 परसेंट डिस्काउंट किसी भी प्रोडक्ट पे, मींस DP प्राइस पे आपको कोई प्रोडक्ट मिलता है बजाय एमआरपी प्राइस के। और सेकेंड टाइप की इनकम होती है बेनिफिट ऑन रिटेल, जहां पे आप किसी प्रोडक्ट को अगर सेल करते हैं तो वहां पे आपको अगेन 15 टू 20 परसेंट का कमीशन या बेनिफिट मिल जाता है। ये कंप्लीट एट डिफरेंट टाइप की अर्निंग, एट डिफरेंट टाइप की इनकम के लिए मैंने सेपरेट वीडियो बना दिया है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। यदि आप चाहते हैं उसको और अच्छे से समझना तो आप उस लिंक के जरिए उस वीडियो को देख सकते हैं, जहां पे मैंने पूरे अच्छे तरीके से एट डिफरेंट टाइप की इनकम अर्न की जाती है मोदी केयर में, उसकी जानकारी दी। उसके बाद भी यदि आपको कोई डाउट है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप कभी भी उस पर मैसेज कर सकते हैं इसकी पूरी जानकारी लेने के लिए। यहाँ तक मुझे उम्मीद है कि आपको एमआरपी और DP में डिफरेंसेस समझ में आ गए होंगे। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। थर्ड पॉइंट होता है बिजनेस वॉल्यूम का। ये बिजनेस वॉल्यूम क्या है, कंपनी कैसे डिसाइड करती है बिजनेस वॉल्यूम को, इसको अभी हम थोड़ी देर में समझते हैं। और last but not the least PV. PV का मतलब होता है पॉइंट वैल्यू।
यहाँ बिजनेस वॉल्यूम और पॉइंट वैल्यू ये दोनों डिफरेंट टाइप के टर्म्स हैं। इनको समझने के लिए ये BV एंड PV को समझते हैं थोड़ी देर में। इससे पहले एमआरपी और DP में एक एग्जांपल से समझते हैं कि एमआरपी और DP में क्या डिफरेंसेस हैं। सपोज मोदी केयर का एक प्रोडक्ट जिसका एमआरपी हंड्रेड रुपीज है और वो हंड्रेड रुपीज़ का प्रोडक्ट आपको DP प्राइस पे मिलता है, इसका मतलब आपको 15 टू 20 परसेंट डिस्काउंट के साथ मिलता है और उस प्रोडक्ट का प्राइसिंग हो जाती है 80 टू 85 रुपीज़। आशा करता हूं कि यहां तक आपको एमआरपी और DP के टर्म्स क्लियर हो गए होंगे। बिजनेस वॉल्यूम को समझने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप डायरेक्ट सेलिंग और ट्रेडिशनल सेलिंग का डिफरेंस समझ सकें, क्योंकि कंपनी बिजनेस वॉल्यूम को कहां से आइडेंटिफाई करती है, कहां से वो ऐड करती है किसी प्रोडक्ट में, वो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके लिए आपको ट्रेडिशनल मार्केटिंग या ट्रेडिशनल सेलिंग और डायरेक्ट सेलिंग का रिलेशन पता होना चाहिए कि उनमें क्या डिफरेंसेस होते हैं, बिजनेस वॉल्यूम कहां से निकल के आता है। आइए समझते हैं बिजनेस वॉल्यूम की और अधिक जानकारी के बारे में, जिसके लिए हमें ट्रेडिशनल मार्केटिंग या ट्रेडिशनल सेलिंग का कॉन्सेप्ट और डायरेक्ट सेलिंग का कॉन्सेप्ट समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ट्रेडिशनल मार्केटिंग में क्या टर्म्स होते हैं, क्या कॉन्सेप्ट होता है। जैसा कि जो मोदी केयर ज्वाइन कर चुके हैं उन्हें ये इसके बारे में आइडिया होगा, या जो डायरेक्ट सेलिंग से रिलेटेड हैं मेंबर उनको डेफिनेटली इसके बारे में आइडिया होगा। पर वो नए मेंबर जो अभी अभी ज्वाइन हुए हैं या फिर ज्वाइन होना चाहते हैं उनके लिए ट्रेडिशनल मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होती है। मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का काम होता है किसी भी प्रोडक्ट को जनरेट करना, मैन्युफैक्चर करना और उस मैन्युफैक्चर किए हुए प्रोडक्ट को मार्केट में लॉन्च करना। इतने पूरे काम में वो डिफरेंट चेन के जरिए वो अपने प्रोडक्ट को मूव कराती है। उन चेन में सबसे पहला होता है सी एंड एफ एजेंट, जिसका काम होता है मैन्युफैक्चरिंग यूनिट द्वारा बनाए गए प्रोडक्ट को अप्रूव करना। अप्रूव होने के बाद वो प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूटर के पास आता है। डिस्ट्रीब्यूटर वो प्रोडक्ट को होलसेलर के पास सेंड करता है और होलसेलर उस प्रोडक्ट को मार्केट में लॉन्च करने के लिए रिटेलर के पास भेजता है। इतनी चेन के बावजूद भी एक बहुत बड़ा पार्ट होता है एडवर्टाइजमेंट का। इसका मतलब यदि कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट अपने प्रोडक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा सेल करना चाहती है तो वो एडवर्टाइजमेंट का भी सहारा लेती है ताकि उसका प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा सेल हो। इतनी बड़ी चेन के बाद जाके वो प्रोडक्ट कंज्यूमर को मिलता है। आइए एक छोटे से एग्जाम्पल से इसको और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं कि एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट अपने एक प्रोडक्ट को बनाने में पाँच रुपए का कॉस्टिंग करती है। वो प्रोडक्ट कंज्यूमर तक पहुंचते पहुंचते कितने का हो जाता है उसे इस एग्जाम्पल से समझते हैं।
मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ने फाइव रुपीज़ का वो प्रोडक्ट बनाया, वो product C and F agent के थ्रू वेरीफाई होने के लिए गया और वेरिफिकेशन के लिए सी एंड एफ़ एजेंट ने उस पर ज़ीरो पॉइंट फाइव रुपीज़ का मार्जिन ऐड कर दिया। इसके बाद सी एंड एफ़ एजेंट उस प्रोडक्ट को डिस्ट्रीब्यूटर के पास भेजता है। डिस्ट्रीब्यूटर भी उसमें कुछ अपना मार्जिन ऐड करता है। यहाँ पे एक एग्जांपल से समझते हैं कि उसने भी 0.5 रुपीज़ का मार्जिन ऐड कर दिया। डिस्ट्रीब्यूटर के बाद वो होलसेलर के पास आता है। होलसेलर भी अपना कुछ कमीशन या मार्जिन ऐड करता है उस प्रोडक्ट पे। एंड then finally retailer के पास पहुँचता है वो प्रोडक्ट, जहाँ से प्रोडक्ट कंज्यूमर को रिसीव होता है। पर इतना ही नहीं, कंपनी अपने उस प्रोडक्ट की मैक्सिमम सेलिंग के लिए एडवर्टाइजमेंट का भी सहारा लेती है। इसका मतलब कंपनी को एडवर्टाइजमेंट के लिए भी कुछ अमाउंट पे करना होता है। यहाँ पे मैंने एग्जांपल लिया कि एडवर्टाइजमेंट के लिए उस कंपनी ने दो रुपए का अमाउंट पे किया। यदि आप इन सभी अमाउंट को ऐड कर देते हैं तो रिजल्ट आता है फाइव रुपीज का। इसका मतलब मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ने उस प्रोडक्ट को फाइव रुपीज में बनाया, रिमेनिंग चेन से जो उसका मार्जिन निकल के आया वो फाइव रुपीज हुआ। यदि हम इन दोनों को ऐड कर देते हैं तो रिजल्ट आता है टेन रुपीज। इसका मतलब जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट फाइव रुपीज में प्रोडक्ट को बनाई, कंज्यूमर को वो प्रोडक्ट टेन रुपीज में मिलता है। इसका मतलब बचे हुआ जो फिफ्टी परसेंट का मार्जिन है, वो फिफ्टी परसेंट का मार्जिन कंज्यूमर को कोई बेनिफिट नहीं देता। जीरो बेनिफिट मिलता है कंज्यूमर को। मिल जाता है बेनिफिट अच्छा यदि कंज्यूमर कहीं मॉल या सुपरमार्केट से उसे परचेज करता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि मॉल या सुपरमार्केट में प्रोडक्ट होलसेलर से उनको मिलता है। इसका मतलब रिटेलर का जो कमीशन होता है वो कमीशन यहाँ पे रिमूव हो जाता है। तभी आपको कभी-कभी किसी प्रोडक्ट पे टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है। टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलता है, इससे ज़्यादा कहीं पे भी आपको डिस्काउंट नहीं मिलता। इसी तरीके से हम डायरेक्ट सेलिंग को और समझने की कोशिश करते हैं। डायरेक्ट सेलिंग में भी एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होती है और बीच में कुछ भी नहीं होता, डायरेक्टली वो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट अपने प्रोडक्ट को कंज्यूमर तक ले जाती है। जितना भी मार्जिन होता है, जैसा कि अभी ट्रेडिशनल मार्केटिंग में हम समझे कि 50 परसेंट का मार्जिन था, नियरली 50 परसेंट का मार्जिन था, ये 50 परसेंट का मार्जिन ही बिजनेस वॉल्यूम में कंसिडर करती है कंपनी, जिसे हम बीवी बोल रहे हैं, बिजनेस वॉल्यूम बोल रहे हैं। इसका मतलब यदि आप थाउजेंड रुपीज की शॉपिंग कर रहे हैं, कंपनी अगर थाउजेंड रुपीज की सेलिंग कर रही है, तो आपको उस थाउजेंड का अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी परसेंट बीवी के रूप में मिल जाता है। यही बिजनेस वॉल्यूम जिस पे आपको पे आउट मिलता है पर मंथ। आइए चलते हैं उसी स्लाइड पे जहां पे हमने MRP, DP, BV and PV को छोड़ा था। यहां से अब आपको बीवी क्लियर हो गया होगा कि बिजनेस वॉल्यूम कंपनी हर प्रोडक्ट के लिए डिफरेंट डिफरेंट जो रखती है उसका क्या कारण है। Point value, point value company decide करती है किसी भी कंसल्टेंट के लेवल को एक्सप्लेन करने के लिए। बीवी और PV में एक रिलेशन होता है जहाँ पे 27 BV बराबर एक PV के होता है। आइए इसको भी एक छोटे से एग्जाम्पल से समझते हैं कि यदि कोई प्रोडक्ट जिसकी MRP 1000 है, वो प्रोडक्ट आपको मोदी केयर से 15 टू 20 परसेंट डिस्काउंट के साथ प्रोवाइड किया जाता है। इसका मतलब 800 रुपीज़ DP के साथ आपको वो प्रोडक्ट मिलता है। 800 DP का 50 परसेंट हो जाता है आपका 400, नियरली 400 आपको BV पॉइंट्स मिलते हैं। और जब आप उसको कन्वर्ट करते हैं PV में, उसको कन्वर्ट करने के लिए आपको 400 को डिवाइड करना होता है 27 से और रिलेशन निकल के आता है 14.8 PV. तो यहाँ तक मुझे उम्मीद है कि आपको ये चार बेसिक टर्म्स क्लियर हो गए होंगे। यदि फिर भी अगर आपको कुछ डाउट है यहाँ तक तो आप फ्रैंकली कमेंट बॉक्स पे पूछ सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप कभी भी कॉल करके मुझसे ये जानकारी सही तरीके से और ले सकते हैं। अब आइए जानते हैं एक्युमुलेटिव परफॉर्मेंस बोनस APB क्या होता है, जिसका मार्जिन होता है 7% से 22%। मोदी केयर ज्वाइन होने के बाद आपका जो पे आउट होता है वो एपीबी पे ही कैलकुलेट किया जाता है। इसका मतलब आप जिस लेवल पे होते हैं उस लेवल के परसेंटेज के अकॉर्डिंग आपके PV को चेक किया जाता है और उस PV के अकॉर्डिंग आपका पे आउट किया जाता है। लेवल कैसे आपका इंक्रीज होता है वो मैंने इस चार्ट के जरिए आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। जब आप ज्वाइन होते हैं तो आप कंसल्टेंट लेवल पे होते हैं, आपका 7% एपीबी होता है। वो 7% की रेंज होती है 1 PV से 300 PV तक, या फिर दूसरे टर्म में समझें 1 एक्युमुलेटिव पॉइंट वैल्यू से 300 एक्युमुलेटिव पॉइंट वैल्यू तक। और इसी को जब आप BV में कन्वर्ट करते हैं तो वो रेंज हो जाती है 27 टू 8126। यहाँ पे ही मैंने इसको कैलकुलेशन किया है रुपीज़ में, नियरली 54 रुपीज़ से 16,252 रुपीज़ की अगर आप शॉपिंग करते हैं, इतनी रेंज पे आप मोदी केयर में एज अ कंसल्टेंट वर्क करते हैं। जैसे ही आपका लेवल इंक्रीज होता है, एपीवी की रेंज 300 से अबव होती है तो आप कहलाने लगते हैं सीनियर कंसल्टेंट, जहां पे आपको परफॉर्मेंस बोनस इंक्रीज कर दिया जाता है, आप 10% पे पहुंच जाते हैं। और इसकी PV रेंज होती है 301 से लेकर 1200 तक, जहां पे इसे अगर आप BV में कैलकुलेट करना चाहें तो 301 को मल्टीप्लाई कर दें 27 से तो आपका रिजल्ट निकल के आएगा 8127। इसी तरह 1200 को जब आप कन्वर्ट करेंगे BV में तो रिजल्ट निकल के आता है 32,426। इन्हीं वैल्यू को जब आप रुपीज़ में कैलकुलेट करते हैं तो आपकी वैल्यू निकल के आती है 16,254 टू 64,852। मीन्स जब तक आप 64,852 रुपीज़ की शॉपिंग करते हैं तब तक आप सीनियर कंसल्टेंट 10% पे होते हैं और जो भी आपका BV होता है मंथली वो उस BV पे आपको 10% पे आउट मिलता है।
इसी तरह जब आप 13 परसेंट पे पहुँच जाते हैं तो आप कहलाने लगते हैं एसोसिएट सुपरवाइजर और उनकी रेंज होती है 1201 से लेकर 2700 तक। यहाँ पे मैंने सेम वैसे ही कैलकुलेट किया है BV और उसके रिस्पेक्टिव उस रेंज को मैंने कन्वर्ट कर दिया है रुपीज़ में भी। इसी तरीके से 16 परसेंट पे आप डिप्टी सुपरवाइजर कहलाने लगते हैं 19 परसेंट पे आप सुपरवाइजर कहलाते हैं और फाइनली जब आप 22 परसेंट पे पहुँच जाते हैं तो आपका टाइटल हो जाता है डायरेक्टर का, जहाँ पे आपकी PV की वैल्यू होती है या एपीवी की वैल्यू होती है 6000 प्लस की। साथ में अगर उसको आप BV में कन्वर्ट करेंगे तो वो उसका लेवल होता है one lakh sixty two thousand twenty seven. इसी तरह यदि आप इसको अमाउंट में कैलकुलेट करना चाहते हैं तो वो अमाउंट निकल के आता है three lakh twenty four thousand fifty four rupees से अबव की अगर आपकी शॉपिंग है तो आपको टाइटल दे दिया जाता है डायरेक्टर का। यहाँ पे मैंने रुपीज़ का भी कैलकुलेशन कर दिया है, ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएँ कि आपको कितने अमाउंट की शॉपिंग करनी होती है ये सारे लेवल को क्लियर करने के लिए। यहाँ पे आप जो अमाउंट देख रहे हैं, वो आप देख के हो सकता है आपको लग रहा हो कि इतने ज़्यादा अमाउंट की आप शॉपिंग करेंगे तब आप लेवल इंक्रीज करेंगे। पर एक बात और ध्यान में रखिए कि आप ज़िंदगी भर कहीं और से शॉपिंग करते हैं, आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलता। यहाँ पे आप शॉपिंग कर रहे हैं, मोदी केयर से आपको एक डिफरेंट टाइप के बेनिफिट मिल रहे हैं, जिसका मैंने कंप्लीट वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ से निकल के आती है, यदि आप फास्ट स्टार्ट करना चाहते हैं, अपने टाइटल्स को फास्टली ग्रो करना चाहते हैं, उसके लिए भी आपके पास मौका होता है। आइए समझते हैं फास्ट स्टार्ट टाइटल्स क्या होते हैं। यदि आप न्यूली ज्वाइनिंग मेंबर हैं और फास्ट स्टार्ट 10 परसेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक सिंगल मंथ में आप या आपके ग्रुप को 240 जीपीवी 240 जीपीवी या फिर 6480 जीबीवी की शॉपिंग करनी होती है, जिसको अगर हम लोग प्राइस में समझें तो नियरली 13,000 की यदि आप एक मंथ में आप या आपका ग्रुप शॉपिंग करता है तो आप डायरेक्टली 10 परसेंट पे पहुँच जाते हैं। इससे पहले वाली साइड को एक बार मैं फिर से दिखाऊं, उससे पहले यहाँ पे चेक करिएगा कि फास्ट स्टार्ट में आप 13,000 पे 10 परसेंट पे पहुँच रहे हैं और इससे पहले जो आपके पास ये ये शीट थी, यहाँ पे आपको 10 परसेंट पहुँचने के लिए 16,254 रुपीज़ पे करना था। फास्ट स्टार्ट में आप 3000 सेव कर ले जाते हैं और आप पहुँच जाते हैं फास्ट स्टार्ट 10 परसेंट पे। साथ में अलग से बेनिफिट जो आपको मिलता है वो कंपनी आपको अलग से प्रोवाइड करती है। इसी तरह यदि आप स्टार्ट करना चाहते हैं फास्ट स्टार्ट 22 परसेंट पे पहुँचना चाहते हैं तो उसके लिए आपको या आपके ग्रुप को शॉपिंग करनी होती है 4800 जीपीवी की, जिसे अगर हम BV में समझें one lakh twenty nine thousand six hundred BV की शॉपिंग करनी होती है। और उसी को अगर हम अमाउंट में समझने की कोशिश करें तो लगभग दो लाख साठ हज़ार की शॉपिंग पे आप पहुँच जाते हैं डायरेक्टली 22 परसेंट डायरेक्टर लेवल पे। एक बार फिर मैं आपको उस चार्ट की तरफ़ ले चलता हूँ, जहाँ पे आप डायरेक्टर बन रहे थे 22 परसेंट पे, और उस 22 परसेंट पे पहुँचने के लिए आपको three lakhs twenty four thousand fifty four rupees की रिक्वायरमेंट थी। वहीं यदि आप फास्ट स्टार डायरेक्टर टाइटल को अचीव करना चाहते हैं तो आपको मात्र दो लाख साठ हज़ार में वो टाइटल अचीव हो जा रहा है। इसका मतलब यदि आप फास्ट स्टार टाइटल से भी स्टार्ट कर रहे हैं, तब भी आपको कहीं बेनिफिट मिल रहे हैं अपने पे आउट को इंक्रीज करने के लिए। जैसे ही आप डायरेक्टर बन जाते हैं, कंपनी की तरफ़ से और भी कई सारी बेनिफिट आपको मिलना स्टार्ट हो जाती हैं। उम्मीद करता हूँ आपको जो जानकारी मैंने दी वो आपको समझ आई होगी।